हम हर दिन बहुत कुछ सुनते, समझते एवं महसूस करते हैं और इन्हीं तीनों अवस्थाओं के साथ में चलते हुए जो लोगों को समझाना होता है, जो लोगों को बहुत कुछ कहना होता है, उस प्रक्रिया में भी होते हैं। व्यापारिक जीवन हो गया, गृहस्थ पक्ष, पारिवारिक आधार, नौकरी पेशा जीवन, मित्रों के साथ हो रही चर्चाएं, जैसा सुना है, जैसा देखा है, जैसा महसूस किया है, ठीक उसी तरह की बातें मंथन के साथ मुख से निकलने वाली होती है और वो ही हमारे हाव भाव को, जिसको हम बॉडी लैंग्वेज कह सकते हैं, निर्धारित करते चली जाती है। यदि ना उम्मीदी सुनी है तो क्या लोगों को उम्मीद दी जा सकती है? पूरे ही दिन व्यापारिक नकारात्मकताओं के बारे में सुना है, समझा है, तो क्या जो स्टाफ काम कर रहा है उसको पूरे तरीके से पॉजिटिव किया जा सकता है? क्या बॉडी लैंग्वेज ऐसी हो पाएगी जहां से हम उनको प्रभावी तौर पर आगे बढ़ा पाएंगे? इस प्रक्रिया में ये समझने की आवश्यकता होती है कि हम जो भी ग्रहण कर रहे हैं उसका फिल्टर्ड प्रोसेस क्या है और इसी के साथ में जो संतति बड़ी हो रही है उनके साथ में हम कौन सी चर्चा को जन्म दे रहे हैं। जब भी हम किसी व्यक्ति विशेष के साथ में संवाद कर रहे होते हैं, तीसरा व्यक्ति यदि उसे सुन रहा हो तो वो भी परोक्ष और प्रत्यक्ष प्रभाव के साथ में होता है, भले ही संतान पक्ष ही क्यों नहीं हो। कहीं पर लॉन्ग ड्राइव की ओर जा रहे हैं, पति और पत्नी मिलकर चर्चा कर रहे हैं, संतान साथ में है, हम अनभिज्ञ हो जाते हैं अपने अवचेतन के साथ में कि संतान साथ में है। कई बार आपसे विवाद निकल कर आते हैं, परिवार की चर्चाएं निकल कर आती है, बच्चों पर उसका क्या प्रभाव है, व्यक्ति बहुत गहरे से उसको जान नहीं पाता। स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में आलस्य घर किए रहा है, उसकी चर्चा हो रही है, तो आसपास के लोगों पर उसका कैसा प्रभाव रहेगा, व्यक्ति कई बार ये क्लैरिटी स्वयं के लिए बना नहीं पाता। परंतु जैसे जैसे इस यात्रा में ये स्पष्टता हम लेकर आते हैं कि हमारा सुनना और समझना महत्वपूर्ण है, ऐसे लोगों के साथ में रहना महत्वपूर्ण है जो स्वयं सकारात्मक हों, जिनके साथ में कंस्ट्रक्टिव थॉट प्रोसेस जुड़ा हो, जिनके विचारों के साथ में तारतम्य बहुत बेहतर हो, हर एक बात में उनके लिए नकारात्मकता और असफलता घर किए हुए नहीं हो। यकीन मानिए, जैसे ही ये बदलाव और ये ऑब्जर्वेशन हमारे साथ में चलने लगता है, हम बहुत बड़े चेंजेस की ओर होते हैं और पॉजिटिव अप्रोच के साथ में अपनी जर्नी को भी आगे बढ़ाने वाले हो जाते हैं। इसी वजह से ये तय किया जाना आवश्यक है कि हम किस पथ के अनुगामी हैं और किस तरह से चल रहे हैं। अभी तक का जो दिन बीता है, भले ही सुबह के समय आप इस कार्यक्रम को सुन रहे हों या शाम के समय अंतराल में इस कार्यक्रम की ओर जा रहे हों, एक बार 10 से 12 घंटों की जो पास्ट अप्रोच रही है उसमें देखिएगा कितनी सकारात्मक बातें हुई, कितने नकारात्मकता भरे आधार रहे, कितनी नाउम्मीदी रही और कितनी उम्मीद यहाँ जीवन के भीतर जुड़ती चली गई। वहीं से तय हो जाएगा कि हमारे आसपास की जो संगत और हमारे आसपास की स्थितियाँ हैं उनकी महक क्या है।
बहरहाल इन सारी चर्चाओं के बाद हम आपके समक्ष 11 अप्रैल 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां धनु राशि स्थान में दोपहर बारह बजकर उनसठ मिनट से प्रवेश कर जाएंगी। ज्येष्ठा नक्षत्रीय परिधि आधार है, मंगलवार रहेगा, वैशाख मास कृष्ण पक्ष चल रहा है। dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। दोपहर के बाद में नवम भावस्थ चंद्रमा रहेंगे। निर्णायक कार्यों की ओर जब नवम भाव में चंद्रमा हो तो भाग्य का सहयोग मिलने लगता है, व्यक्ति आगे बढ़ सकता है। जॉब में किसी भी चेंज की ओर जाना चाहते हैं उस ओर जा सकते हैं। स्वास्थ्य आज मजबूती लिए हुए है। हालांकि सुबह के समय में कफ प्रदान प्रकृति के रोग सताने वाले हो सकते हैं। खान पान पर पूरे ही दिवस में नियंत्रण रखकर चलिएगा। स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हुए इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर काफ़ी हद तक आपके लिए बेहतर कहे जाएंगे। इसमें कोई भी दुविधा के सिरे यहाँ पर अंकित और मौजूद नहीं है। ये निवेदन है आपसे कि आज के दिवस में वाणी पर भी नियंत्रण रखकर आगे बढ़िएगा। मेष राशि के जातकों के लिए विदेश संबंधी कार्यों में व्यवस्थित वृद्धि नजर आती है। वृषभ राशि, सबसे पहले सुबह के अंतराल में जब तक चंद्रमा वृश्चिक राशि स्थान में है, बड़े कार्यों को पूर्ण कर लेने की जरूरत रहेगी। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में निवेश को यहाँ पर दोपहर के समय अंतराल के पहले आगे बढ़ाया जा सकता है। विशेष तौर पर सुबह 10 बजे से लेकर सवा बारह बजे तक का समय अति विशिष्ट कहा जाएगा। पारिवारिक जनों के साथ में संवाद कौशल स्थापित करके रखिएगा तो वहीं पर कोई भी कमिटमेंट करने की ओर जा रहे हैं उसकी क्लैरिटी अपने साथ रखें। व्यापारिक जीवन में ऋण देने या लेने दोनों ही अवस्थाओं में बहुत ज़्यादा संभल कर चलने का प्रयत्न करें। व्यक्ति विशेष को जानने की ज़रूरत रहेगी, उसकी मंशा को भांप कर ही निर्णय लीजिएगा। कई बार ऐसी सिचुएशंस आ जाती है कि जहां पर व्यक्ति को अगले की मदद करने की ओर जाना ही होता है, वहां पर भी अपनी लिमिट को डिसाइड करके चलें। ओवर रिएक्टिव होने से बचें। हल्के फुल्के क्रोध को दिखाने की आवश्यकता भी है तो उसमें भी एक सिस्टमेटिक प्रोसेस भीतर तक बनाकर रखिएगा। मिथुन राशि, सबसे पहले तो जो स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में दुविधाएं बनी हुई थी वहां से अब आपके लिए एक तरह से बेहतरी निकल कर आएगी। व्यापारिक जीवन के अंदर वृद्धि के प्रतिमान साथ में जुड़े हुए हैं। अपनी क्षमताओं पर बहुत अच्छे से विश्वास करके चलिएगा। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट के मेजर्स आपके लिए पॉजिटिव कहे जा सकते हैं। क्रिएटिव फील्ड में यदि आप जुड़े हुए हैं तो चेंजेस के ऑफर्स और जो एक्सपेक्टेशन आप किसी भी स्पेसिफिक फील्ड के साथ में रखकर चल रहे थे वो आपके लिए और ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर अपनी बॉडी लैंग्वेज पर बहुत ज़्यादा गौर करें। कई बार निराशाओं के भंवर से निकलकर जब व्यक्ति किसी कामकाज की ओर बढ़ता है तो खुद के हाव भाव में इतनी जागरूकता लेकर नहीं आ पाता, उससे संभलना अतीव आवश्यक है। वहीं कम्युनिकेशन में अपनी जो कन्विंसिंग पावर है उसको आप बहुत अच्छे से बनाते हुए चलिएगा। इच्छा शक्ति का भाव आपके साथ बहुत गहराई से जुड़ा रहने वाला होगा, इसमें दुविधा बिल्कुल भी नहीं। हालांकि माता और पिता के साथ संबंधों की प्रगाढ़ता आपके लिए यहाँ पर बहुत बेहतर सिरे के साथ में नज़र आती है, ये स्पष्टता भी बनाकर ज़रूर रखें। वहीं कर्क राशि, सबसे पहले तो सोच में किसी भी तरीके की रुग्णता को अपने साथ में आप रखने से बचिएगा। खान पान पर नियंत्रण रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई हैं। व्यापारिक स्तर पर यहाँ जो भी कोई डील फाइनलाइज करने की ओर जाना है उसमें सुबह के अंतराल को टारगेट लाइन करके चलिएगा। विद्यार्थी वर्ग यहाँ पुनः एकाग्रता के साथ में होंगे। जिस जोशो खरोश की कमी की वजह से आप जूझ रहे थे वहाँ पर भी अब एक अलग आयाम आप स्थापित करते चले जाएंगे। धार्मिक कार्यों के साथ में आपका गहराई से जुड़ना हो सकता है। तो वहीं कर्क राशि के महानुभावों को दोपहर के बाद स्वास्थ्य का विशेष तौर पर ख्याल रखना चाहिए। ये याद रखिएगा कि किसी भी डिसाइसिव मीटिंग की ओर जा रहे हैं, जो फैक्ट्स कैरी करने होते हैं या फिर जो आपको अपनी फाइल्स आदि को चेक करना होता है, उनको भी बहुत अच्छे से संभालते हुए आगे बढ़ने की आवश्यकताएं आपके लिए पूर्ण कालिक तौर पर रहेंगी। बढ़ते हैं हम सिंह राशि की ओर। सबसे पहले किसी भी रिलेशन में है तो उसकी महक जीवन के साथ में जुड़ती चली जाएगी। स्वयं को आप इंस्टेंट रिएक्शन के अप्रोच से पूर्णतया बचाकर चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। सिंह राशि के जातकों के लिए सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि के प्रतिमान बने हुए हैं। आध्यात्मिक तौर पर चेतना निरंतर विकसित होती चली जा रही है। हायर एजुकेशन को रिलेट करते हुए पोजीशन में किसी भी तरीके के डिसीजन की ओर जाने की ज़रूरत है, उसमें अब रोकने की ज़रूरत नहीं। जो आप यहाँ वक्ता संबंधी श्रेणी विशेष के साथ में हैं तो अपनी भाषा कौशल के साथ में अधिक कार्य करने का प्रयत्न करें। अटके हुए रुपए और पैसे की पुनः प्राप्ति की गुंजाइशें बनती है। संतान पक्ष के स्वास्थ्य का ख्याल रखते हुए चलें। तो वहीं पर जो विद्यार्थी वर्ग हैं, अब किसी भी स्टार्टअप की तरफ आप बढ़ने का विचार कर रहे हैं, ऐसे कोई भी अवस्था सामने है, खुद को वहां पर जोड़ा जा सकता है। कन्या राशि, बेसलेस फियर के अप्रोच से पूरे तरीके से खुद को संभाल कर आगे बढ़िएगा। आजीविका का कोई भी नया माध्यम यदि आप विकसित करके आगे बढ़ना चाहते हैं तो उसमें भी रोकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हृदय संबंधी रोगों से सावधान रहकर चलने का प्रयत्न करें और वहीं पर जो आपके लिए यहाँ पर माता और पिता के सहयोग की थाती है वो निरंतर आपको अधिक आगे बढ़ाती चली जाएगी। इसी समय के क्रम के साथ में चलते हुए कमीशन संबंधी कामकाज और सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज एक अलग स्तर आपको दे रहे हैं।
जिससे आपकी कार्यक्षेत्र में मौजूदगी और बेहतर होती चली जाएगी। नए अवसर जो प्रतिध्वनित होने चाहिए वो भी अब निरंतरता के मानक को आपके साथ में लेकर चल रहे हैं। कोई भी रुकावट और बाधा यहाँ संप्रेषित करने से बचिएगा। तुला राशि, प्रथमतया व्यापारिक जीवन के अंदर आज अधिक देर तक रुकना पड़ सकता है। हल्की फुल्की फ्रस्ट्रेशन आ सकती है, उससे संभलें। नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन के समागम सामने रहने वाले होंगे। आध्यात्मिक ओज आपके साथ बहुत गहराई से यहाँ पर निक्षेपित है। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि बनी रहने वाली होगी। वहीं पर आजीविका का कोई भी माध्यम यदि आप विकसित करके चलना चाहते हैं तो उसमें भी रुकावट और बाधा से पूर्णतया बचकर चलिएगा। आत्मविश्वास के सिरे जब साथ में बने हुए हों, आपके सामने कोई भी अवसर आ रहा हो और आप वहाँ श्योर हों तो फिर रुकने की ज़रूरत नहीं है, डिसीजन ले लीजिएगा। भाइयों और मित्रों के साथ में संबंधों में अधिक प्रगाढ़ता रहेगी। कोई भी आसपास का व्यक्ति विशेष जिसको आपके सहयोग की आवश्यकता हो, अपनी पूरी ही ऊर्जा के साथ उस व्यक्ति विशेष को मदद करने का और एक तरह से जुड़ने का कोई भी आधार सामने आता है तो उस और रहने का प्रयत्न ज़रूर कीजिएगा। वृश्चिक राशि, यहाँ किसी भी कार्य में जो सिक्वेंशियल बेसिस के ऊपर आगे बढ़ना होता है वहाँ अपने फ्रेम को डिसाइड करते हुए आगे बढ़ें। ये भी याद रखें कि यहाँ पारिवारिक जनों के साथ में आपके संबंध अधिक मधुरता की आभा को लिए हुए होंगे। स्वास्थ्य में थ्रोट इन्फेक्शन को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम्स डिस्टर्ब कर सकती हैं। रिसर्च में आज आपकी जो एक तरह से कॉन्शियस अप्रोच होती है वो देखते ही बनती है। रिलेशन में जल्दबाजी रखने से बचिएगा। अति आत्मविश्वास धोखा दे सकता है और परेशानियों का सबब बन सकता है, उसे संभलना अतीव आवश्यक है। एकांत की आवश्यकताएं पूरे ही दिवस विशेष में बनी हुई है। छोटे छोटे गैप में खुद को यहाँ सिस्टमेटिक करना आवश्यक। जो कार्य प्लानिंग के साथ में जोड़े थे वो एग्जीक्यूशन में कहाँ तक पहुँच पाए हैं, इस एक सिरे को अपने साथ में क्रमबद्ध तरीके से स्थापित करते हुए चलने का प्रयत्न ज़रूर करें। और ये भी याद रखें कि यहाँ आपके लिए दोपहर के बाद में आकस्मिक धन लाभ जैसी संभावनाएं भी बन रही हैं। धनु राशि, आत्मविश्वास में वृद्धि है। गृहस्थ पक्ष का सहयोग बना रहेगा। उनके स्वास्थ्य में सुधार के संकेत मिल रहे हैं। यहाँ राशि भावस्थ स्थितियों में यानी कि धनु राशि स्थान के साथ में चंद्रमा की स्थितियां दोपहर के बाद जुड़ने वाली होंगी। स्टॉक मार्केट में जो भी इन्वेस्टमेंट्स हैं एक से तीन बजे के मध्य आपके लिए बेहतर अवस्थाओं को लेकर आ रहे हैं। कोई भी जॉब इंटरव्यू सामने आता है या कोई भी मीटिंग का बेस सामने निकल कर आता है, मन के भीतर की घबराहट से यहाँ लड़ने की ज़रूरत रहेगी। उससे पार पाकर यदि आप किसी भी पोजीशन को फेस करने की तरफ जाते हैं तो उसके रिजल्ट और अच्छे हैं।
कई बार तय करना होता है कि आज लोग रिएक्टिव कर सकते हैं, हमको शांत रहना है, मधुर मुस्कुराहट छोड़ने वाले नहीं होंगे। लिसनिंग मोड इतना एक्टिव रखना है और इग्नोरेंस इतनी बढ़ाकर रखनी है कि कोई भी बात भीतर रुकेगी नहीं और हम फ्लॉलेस रहेंगे। ये एक प्रोस्पेक्ट अपने साथ में आप एस्टेब्लिश करते हुए ज़रूर चलें। मकर राशि, सबसे पहले तो खर्चों पर नियंत्रण रखने का पूरा पूरा प्रयास कीजिएगा। वहीं पर मन के भीतर जो भटकाव लंबे समय से बने हुए थे उनसे हटकर आगे बढ़ने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए हैं। याद रखें कि जो यहाँ भाग्य का सहयोग है वो बहुत अच्छे सिरे के साथ आपके लिए बना हुआ है, दुविधाओं के संकेत बिल्कुल भी नहीं हैं। मकर राशि के जातकों को चाहिए कि आप यहाँ मन के भीतर जो भी उहापोह चल रही है उससे खुद को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करने से बचिएगा। एक स्थिरता की आवश्यकता आपके लिए यहाँ पर बनी हुई है। क्रिएटिव फील्ड स्पेसिफिक में भी डेवलपमेंट आपके लिए कंटिन्यूअस नोट के ऊपर रहने वाले होंगे। टेक्सटाइल और एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज की प्रक्रियाएं यहाँ आपको बहुत अच्छे परिणामों के साथ में प्रतिध्वनित करने वाली हो सकती है। मन के भीतर चिंताओं के शुमार को हटाकर चलने का प्रयत्न जरूर करें। वहीं शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, यहाँ स्टॉक मार्केट में जो भी इन्वेस्टमेंट्स के बेस हैं वो पॉजिटिव हैं। गृहस्थ जीवन और कामकाजी जीवन के साथ जुड़ी हुई महिलाओं को स्वास्थ्य का ख्याल रखना चाहिए। उसमें भी दांतों से संबंधित तकलीफ और जो कई बार बैक पेन से संबंधित समस्या होती है वो अधिक घेरने नहीं पाए, ख्याल रखिएगा। अपनी क्षमताओं पर विश्वास करके चलने का प्रयत्न करें। आजीविका का कोई भी नया माध्यम यदि आप विकसित करके चलना चाहते हैं उस और बढ़ सकते हैं। पराक्रम में वृद्धि रहेगी। छोटी छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज विराट सफलता की ओर आपको लेकर चलने वाला हो सकता है। कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ जो आपके भीतर की शांति है वो आसपास के लोगों को भी प्रभावित करते चली जाएगी, कोई भी दुविधा उसमें नहीं है। कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ बहुत ज़्यादा असर्टिव होने से आप बचिएगा, शांत चित्त होकर चलने की ज़रूरत आपके लिए बनी हुई है। वहीं हनुमंत उपासना के साथ में इस दिवस की शुरुआत करना ज़्यादा श्रेयस्कर है। मीन राशि, इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में जुड़ने वाली होगी। मानसिक सुख की स्थितियों में वृद्धि बनी हुई है। छोटी छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज को और अधिक आगे बढ़ाते हुए चले जाइएगा। आत्मविश्वास में समग्र तौर पर वृद्धि रहने वाली होगी। कम्युनिकेशन में जितना रिएक्टिव होने से आप बचते हैं उतना स्वयं के लिए अच्छा है। वहीं पर जो आप किसी भी निर्णायक कार्य को आगे बढ़ाना चाहते हैं, पूरा ही दिवस आपके लिए ऊर्जावान है। उसमें भी दोपहर सवा बारह बजे से लेकर एक बजे तक का समय अति विशिष्ट कहा जाएगा। जो कोई भी सूचना लंबे समय से अटकी हुई थी, फ्रस्ट्रेट की हुई थी, वो धागा निकल सकता है। सकारात्मक संप्रेषण यहाँ मौजूद रहने वाले रहेंगे। और वहीं ये स्पष्टता अपने लिए बनाकर रखें कि आज खान पान पर नियंत्रण रखने की ज़रूरत पूर्णकालिक तौर पर है। माता और पिता के साथ संबंधों के विकास क्रम को जो प्रगाढ़ता मिल रही है उसमें कोई भी व्यक्ति आलोचनाओं भरी सेंध नहीं लगाने पाए, ये ख्याल रखिएगा। नौकरी पेशा जीवन के अंदर आपके लिए आज बेहतरी निरंतर है। तो ये था ग्यारह अप्रैल दो हज़ार तेईस का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।